वेलो स्टूडेंट्स वेलकम तू मैं चैनल इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगी और गन सिस्टम्स एंद एर फंक्शन्स तो human body में nine ओर गन सिस्टम होती है और उनके फंक्शन्स क्या होते हैं और उन्त में कौन कौन से और गंस इंक्लूड होते हैं तो यह एक ही चार्ट में पूरा आ जाएगा तो आपको इजी से समझ में आएगा कि क्या है तो चलिए शुरू करते हैं पहला वाला है डाइजेस्टिव सिस्टम डाइजेस्टिव सिस्टम हम सबने लोगर जो भी हम फूड इंटेक करते हैं उसको स्मॉल स्मॉल पार्टिकल्स में कनवर्ट करता है और ब्लड स्ट्रीम में जो न्यूट्रियन्स हम खाते हैं वह एब्सॉब होते हैं तो इसमें में प्रोसेस क्या होता है इंजेशन डाइजेशन मतलब अंदर लेना डाइजेशन मत मतलब फूड के पार्टिकल्स को स्मॉल स्मॉल पीसिज में तोड़ना एब्जॉप्शन मतलब ब्लड में उस नूट्रियंट को एब्जॉप करना और एजेशन मतलब जो भी वेस्ट रहे गया है उसको बॉडी से बाहर थो करना तो यह में प्रोसेस होती है डाइजेस्टिव सिस्टम में कौन-कौन से उसमें और गंस इंक्लूड होते हैं मांटेंग फेरिंग इसोफेगस फूड पाइप जो कह एज पास में उनका लोकेशन होता है जो की अपना juices जो है अपना enzymes जो है वो digestive track में पोर करते हैं जिससे की जो digestion की process है वो easily होती है without इनके juices इनका juices नहीं अगर अच्छे से पोर होंगे तो digestion process भी नहीं हो पाएगा तो यह भी बहुत important organs होते हैं जो की organ system के साथ associate होते हैं चलिए next आते हैं next है respiratory system तो respiratory system क्या करती है exchange of gases between the organism and environment हम जो environment में जो oxygen होता है वो animals oxygen लेते हैं human beings और जो भी body में carbon dioxide collected होता है lungs में उसको बाहर release करते हैं तो यह होता है external respiration जो physical respiration डिसको हम बोलते हैं और हमारे cellular respiration में क्या होता है जो भी oxygen cell में जाता है तो हर एक cell में जो glucose molecule होता है वो burn होता है oxygen की presence में और energy release होती है तो इस type के energy release को बोलेंगे internal और क्या बोलेंगे cellular respiration तो इसमें आगा release of energy by oxidation of food तो दो तरह से respiration होता है physical होता है external होता है और यह ब्रॉंक्योल्स और lungs और alveolar sac जहां पर यह main transfer होता है oxygen और carbon dioxide का तो lungs और उसके related पुरा system आता है respiratory system में पर उनका function दो रहता है एक external respiration और एक cellular respiration चलिए next आते हैं circulatory system circulatory system क्या है तो यह है जो blood हमारी है flow होती है arteries और veins में वो आता है पुरा circulatory system में heart कौन-कौन से organs आते हैं heart arteries arterioles, capillaries, venules, veins, lymph and blood तो all these will come in circulatory system अब यह जो circulatory system है उसका function है वो क्या है तो एक तो transport of nutrients है जैसे हमारे cities में होता है ना roads होते हैं अगर roads नहीं होगा तो क्या होगा roads अगर नहीं होगे तो फिर हमें जो transport है वो difficult होगा एक जगे से जाना travel करना difficult होगा goods नहीं पहुंच पाएंगे अगर किसी को hospital जाना है तो hospital जाने के लिए भी बहुत problem होगी अगर कोई terrorist attack हो गई है तो उस जगे पर defense mechanism को भेजना भी difficult हो जाएगा तो यह सारी problems हो जाएगी तो जैसे हमारे road के system काम करती है वैसे ही blood circulatory system heart arteries veins काम करती है तो यह क्या काम करती है ट्रांसपोर्ट आफ न्यूट्रियंस का काम करती है फिर respiratory gases जो है वो देती है फिर hormones and minerals in the body वो ट्रांसपोर्ट करती है वह एक excretory organ है वहाँ पर blood filter होता है और जो भी यूरिया है वह बाहर थ्रो हो जाता है तो ब्लड का यह भी काम है कि transport of waste products to excretory organs for the removal यह भी बहुत important function है जो हम कई बार भूल जाते है circulator system में तो आपको यह भी याद रखना है इसके साथ साथ तो चलिए next पर आते हैं skeletal system skeletal तो हम समझते ही है बॉन्स तो बॉन्स और काटिले जो इसके organs है में तो इसका function क्या है support and protection of soft tissues and from external injuries तो जैसे skeletal system में तो ribs है हमारी वह लंग्स को protect करती है skull है वह हमारे brain को protect करता है तो protection का का काम हो गया और हमारे hands जो है limbs और hands है वह हमारी और backbone है वह बॉड़ी को support करती है movement में काम करते हैं तो यह उसका main function हुआ next आता है muscular system muscular system muscles हम समझते हैं तो इसमें कौन-कौन से उसके organs या cells होते हैं तो straighted, unstreated और cardiac muscles यह तीन तरह के muscles होते हैं straighted, unstreated और cardiac muscles इनका क्या काम होता है इनका काम होता है कि यह bones के ऊपर लगे हुए होते हैं और जो tissues को support करने के लिए muscles muscles होते हैं तो में काम है movement and locomotion of the bodies यह में काम है muscular system का next पर आते हैं तो next है किद्नी यूरेटर, यूरिनरी ब्लैडर और यूरेथरा तो किद्नी का में काम क्या है removal of metabolic waste to maintain homeostatus हमारे blood में जितने भी metabolic waste होते हैं mostly urea है, extra salt है या कुछ भी है तो वो filter होता है किद्नी के cells में और वो थ्रो कर देता है और maintain homeostasis, homeostasis मतलब क्या होता है मतलब की body में water और salt का balance बनाये रखना जब summer season होता है तब body में पानी के ज़्यादा होती है तो किद्नी यूरीन में से पानी ज्यादा एब्सॉप कर लेती है तो हमारी यूरीन कभी अपने अबजब किया हो तो summer season में बहुती dark yellow color की होती है पानी कम होता है और वेस्ट का concentration ज्यादा होता है जब winter season में हमारे body को पानी की जरूरत कम पड़ती है क्योंकि इतना temperature नहीं होता है तो जो यूरीन है उसका color बहुती light yellow सा रहता है तो यह जो पूरा balance है वो कहां पर होता है किड्नी के किड्नी में होता है तो एक तो वो removal of waste तो करता ही है पर साथ-साथ में क्या करता है maintain homeostasis यह बहुत important function है किड्नी का चलिए next पर आते हैं तो nervous system nervous system कौन से organs हैंगे इसमें तो brain spinal cord sympathetic parasympathetic nerves and sense organs तो sense organs क्या करते हैं जो भी changes in the environment है वो sense करते हैं और brain को signal देते हैं और brain जो है वो वापिस reply करता है कि क्या act करना है तो उसका function क्या है response to stimuli stimuli मतलब any change in the environment वो stimuli हुआ अब coordinate and regulation of activities by transmitting information हमारी body में hormones की जरूरत है हमारी body को अभी rest की जरूरत है हमारी body को भी भूख लगी है यह सब coordination जो है वो भी brain करता है हमारा heart जो है वो अपने आप चलता रहता है हमारी breathe जो है वो अपने आप चलती रहती है यह सब भी कहां से होता है control brain से होता है तो two types of control होत होते हैं जो हम खुद कंट्रोल करते हैं और एक सब कॉंशेस माइंड अपने आप करता है जो कि हमारे कंट्रोल में नहीं होता है किसी को सिखानी नहीं पड़ती है इस तरीके से पुरा नर्वस सिस्टम फॉंक्शन करता है नेक्स्ट आता है एंडोक्राइन सिस्टम के कौन-कौन से और्गन्स है तो पिटुटरी ग्लाइंड थायरोड पैंक्रियास अड्रीनल यह सारे ग्लाइंड होते हैं यह एंडोक्री इसे सरी बॉड़ी में जो चेंज़ेज है वो जो भी लाने होते हैं वो करते हैं तो कौर्डिनेशन उसका फंक्शन क्या है कौर्डिनेशन एंड रेगुलेशन आफ वेरियस प्रसेस जैसे कि शुगर बैलेंस करना है ना तो ग्लुकागॉन है और इंसुलीन हॉर्मोन है य हमारे ब्लड का जो शुगर लेवल है वो मेंटेन करती है तो इस सरी किसे जो सारे ग्लाइंड दी है उसके अपने अपने एक पर्टिक्लर फंक्शन है अड्रीनल ग्लाइंड है जो किड्ने के ओपर सिचुएटेड है वो जो है इमर्जंसी सिचुएशन आती जैसे हमारे सा अपने अपने फंक्शन होते हैं नेक्स्ट आते हैं रिप्रोड़क्टिव सिस्टम पे तो मेल्स और फीमेल्स दो अलग-अलग बाडी में अलग-अलग उनके रहते हैं तो टेस्टीज एपिडाइमीज वास डिफरेंश है मेल के हुए और ओवरीस फैलोपींटी वीट्रे में इस पूरी स्पीशी परेड बनती है उसकी तो यह कहां पर होता है रिप्रोड़क्टिव सिस्टम में होता तो आपको यह आउटलाइन था पूरा हूंपन बाड़बी सिस्टम का अरगन सिस्टम कितने हुए नइन और उनके फंक्शन्स और उनके में और इन जो बी इन् कुछ भी कमेंट्स में लिखना चाहते हैं पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे थैंक यू थैंक्स पूर वाचिंग